अभी हमने पिछली लेक्टर्स में वेरियस स्टेजिस अफ शिविल ट्राइल के बादे में देखा बने फ्रम दी प्रॉक्रेशन अफ दी प्लेंट से लेकर और जज्जमेंट और डिग्री पारिद होने पर जब किसी भी ट्राइल में जज्जमेंट पारिद होता है और जज्जमेंट के अनुसात्व डिग्री पकाराई जाती है तो दौनों में से कोई ने कोई एक पार्टी उस डिग्री से पीडित होती है तो जो प्रीडित पक्षार है उसके लिए रिमेडी क्या है? मल लिए उसको यह ऐसा लगता है कि सब्सक्राइब जिद्मेंट मेरे खिलाफ हुआ है लेकर गलत हुआ है तो उसका सुधार के लिए उसके क्या रास्ता है? उसके पास में क्या उचार है? तो यह उचार जो है अपील का उचार है तो अपील के लिए सबसे पहले नहीं देगा है कि वट इस अपील है क्या आफिर? तो इसको मैं पहले थोड़ा कहीं refer कर चुका हूँ कि अपील is not defined in CPC इसकी परिवासा कहीं CPC में नहीं दी गई है लेकिन dictionary meaning के अनसार अगर हम इसको देखे हैं तो अपील is the judicial examination of the judgment or order of an inferior court by a superior court या subordinate court by a superior court बने एक अधिनस्थ नियाले या कनिस्थ नियाले के निर्ने या आजेश का वरिष्थ नियाले द्वारा किया गया नियाइक परिक्षड, judicial examination उसे अपील कहा गया है dictionary के meaning के अनसार इसी की एक परिवासा प्रिकांसिल वारा जी गई है एक जज्जमेंट में वो जज्जमेंट का नाम आप नोट कर दे हैं नांगेंगर नात्त दे वारेस्ट शुरेश्चंद दे नांगेंद्रनात्त दे विरुद्ध शुरेश्चंद दे ये आपका अinqu 1932 प्रिवी कांसिल 1932 प्रिवी कांसिल का ये जज्जमेंट है और इस जज्जमेंट में प्रिवी कांसिल की जुडिशियल कमेटी के मेंबर के रूप में प्रिवी कांसिल के विहाब पर बोलते हुए सरदिंसा मुल्ला द्वारा ये कहा गया अपील के संदर में उन्हें बताए गया कोई भी पक्षिकार जो उसके विरुद निर्णे हुआ है उस निर्णे को सुधार कराने के लिए वो अगर उस निर्णे में कोई गलती पाता है तो उस गलती को मूडिफाई कराने के लिए उसके खिलाब उप्चार पाने के लिए वर जो परवेश करने का अधिकार है यही अपील का अधिकार कहलता है तो अपील को जो परवास्त रहें किया गया है तो अपील क्या है इस बारे में जो डिक्षनरी मीनिंग और इस जज्दमेंट में जो प्रिवी कॉंसिन दौरा जो कहा गया जज्दमेंड में उसके अपील is the judicial examination तो यह आपका जुडिशल एक्जामनेशन, वहाँ पर यह वर्ड बहुत मैच्पूर्ण है, जुडिशल एक्जामनेशन, क्योंकि नियाएक परिक्षण करने से ताट पर यह है, कि केबल उसको पढ़ने नहीं है, उसको वास्तविक्ता, उसका नियाएक तरीकी से यह देखता कि वास्तव में इसमें कहीं कोई गल्ती है, क्या, तो यह आपका हो गया, कि what is an appeal, अब इसके आपाद में आता है आपका, इसके appeal के essential elements क्या होते है, what are the essential elements of an appeal, तो appeal में तीन चीज़े होना चीए, सबसे पहले, there must be an order or judgment, भाई एक निर्णाय आदेश कोई होगा न, जिसके विरुत आप appeal में जाईए, तो सबसे पहला essential element का, any judgment or order, पार्ट वाइडी कोट, अब पार्ट वाइडी कोट में दोनों सब्द आ जाते हैं, देखिए, trial court भी हो सकता है वो, और appeal court भी हो सकता है, अभी appeal के काइंस में हम आगे देखेंगे, अब आप यह कहेंगे कि कौन सा trial court को रही है, अपेलर court को कहा है, तो उसको थोड़ा कमया confusion आपको ना रहे, कि जैसे वाली जे trial court ने कोई judgment किया, civil judge द्वारा, तो उसकी appeal जो होगी, और district judge किया होगी, और district judge ने अगर ओजिल जूडिक्शन में अगर कोई judgment किया है, तो उसकी appeal high court में होगी और या trial court ने कोई judgment किया civil judge उसकी first appeal district judge क्या होई और उस first appeal से भी अगर कोई grievance है तो second appeal का provision भी है तो कहने का ताथ पर ये कि appeal दोनों है trial court के judgment के against भी appeal है और appealate court के judgment के against भी appeal है तो appeal से ताथ पर ये there must be any judgment जो first आपको second appeal आपको करने जानी है clear है दूसरा आएगा जर मस्की पार्टी अगरिवड वाइड जजज्मेंट मने ऐसा कोई प्रक्षकार जो उस निर्ना या आजेश्य पीड़ित है एनी पार्टी अगरिवड वाइड जज्ज्मेंट और और अगर्टी अगरिवड वाइड जज्ज्मे or the body hearing the appeal mais इसको सुनने वाला भी तो कोई यह है उपीलग कहां से डियाकर कौन होगी judicial examination कौन करेगा तो judicial examination करने वाली जो संशता है judicial करने वाला जो जुनिकाय है judicial examination करने वाला जो नियाएल है तो एक नियाएल है भी उसका एक essential part है so these are the three essential part of an appeal पहला तो हो गया एक judgment होना ही चाहिए जज्ज्मेंट नहीं होगा तो अपील किसके बुरूद जाएगी सबसे पहला तो पायट हो गया उसका judgment किसी भी नहीं रखा है दूसरा पायट हो गया उस judgment से व्यसित कोई पक्षकार और तीसरा पायट हो गया कि उसको सुनने वाल आखर कौन है तो उसको forum, manch, यह निकाय, body, court, कुछ भी उसको अभी कह सकते हैं तो there must be some body, there must be some forum, there must be some court to hear that appeal, so these are the three essential part of an appeal, अब appeal के बारे में यह कहा गया है, appeal is the continuation of the shoot, appeal is the continuation of the shoot, माने वाद की निरंतरता ही में उसको सामिल किया गया है, अब देकिए वाद की निरंतरता के पर सामिल करने से ताथपर क्या है, टीपी एक्ट आपने पढ़ा है तो, पढ़ चुके होगी आप लग टीपी एक्ट, पढ़ा है तो नहीं पढ़ा है, क्या है, क्या है, डॉक्टिन अफ लिस्पेंडेंस लंदेजवाद का सिधान्त, सेक्टिन फिप्टी तू के नीचे एक एक एक्स्पेंशन दिया गया है, मैंने टीपी एक्टी धारा नहीं पढ़ा रहा है, आपको यह समझा रहा हूँ निरंतरता क्या है, शूट को, अपी पेंडेंस का सिधान्त टीपी एक्टि में यह बताया गया है, कि जहां किसी भी इम्मोबिल प्रॉपर्टी के संदर में किनी पक्षकारों के बीच, कोई वाद पैंडिंग है, तो उस वाद के पैंडिंग रहते हुए, उस वाद के लंबित रहते हुए, दौना में से कोई प्रॉपर्टी का डिस्पोजल किसी भी रूप में नहीं कर सकता, यह धारा भाबन टीपी एक्टि कहते हैं, तो इसमें जी सब्द आया है, कि वाद के लंबित रहते हुए, एक्स्प्रेजिशन जो दिया गया है उस धारा के नीचे, उस एक्स्प्रेजिशन में यही बताय है, कि वाद का लंबित रहना क्या है, तो अगर वो एक्स्प्रेजिशन अगर आपने पढ़ा हो, और उसके बारे में आपको ध्यान होना चाहिए, कि सूट इस पैंडिंग, एस तू रहे टिट इस प्रिजेंटेल विफोर दी कोट, अब तिल दा एक्स्प्रेजिशन इस कम से ताजपर यहां यह रहता है, various stages of civil trial में आप लेने पढ़ा है, presentation of print and institution of the suit, these are the two different things, बाद पत्र का प्रस्तुत करना, बाद का संशित करना नहीं है, बाद नियायले के सामदे जब बाद पत्र प्रस्तुत किया गया, तो नियायले दौरा पहले उसका परिक्षण किया जाता है, कि यह proper तरीकी से drafted है के नहीं, proper तरीकी से लिखा गया है नहीं, order 6, order 7 का compliance हुआ यह नहीं हुआ, धारा 26 और आजश चाहर आपने पढ़ा है उसी reference में, और जब उस परिक्षण में वो सही तरीकी से पेश हुआ होता है, तब यह कहा जाता है कि हाँ, बाद पूर्ड रूप से सही है, तब उसको संसित किया जाता है, order 4 का rule 2 होता है, कि एक register होता है, जिसमें उसको दर्ज करते हैं, तो वाद प्रस्तुत करना वाद अलग ह है, और वाद का संसित होना अलग स्टेज होती है, लेकिन for the purpose of pendency of the suit, as soon as the plant is presented, the suit is dimmed to the pending, और कब तक पैंद रहता है वो, ट्राइल कोर्स से उसका decision हो गया, ब्रतित पक्षकार्ण उसकी first appeal की, first appeal से भी decision हो गया, पर इस्टित्य ऐसी है कि second appeal भी हुईगी, second appeal के बाद भी second appeal की degree से भी बाली जो कोई बक्षकार पीड़ित है, तो supreme court तक भी जाता है, supreme court से भी final decision हो गया, और वहाँ से भी final degree हो गई, बस इसके आगे अब कोई appeal का रास्ता नहीं है, और उस degree का execution, गजुकूशन भी हमने यहां भी नहीं पढ़ा है, execution के आगे पढ़े हैंए अब, execution चीता पर क्या है, उस डिग्री का जो लाव पक्षकार को दिया जाना है उसका करियान्वन कैसे किया जाना है तो जब तक उस डिग्री का करियान्वन पूरा नहीं हो जाता तब तक ये माना जाता है कि वाद पेंडिनिंग है तो इसी निए काग्या है कि अपील is the continuation of the shoot मने ट्राइल कोट में दावा पेश हुआ बस 1950 में और सुप्रेम कोट से उसका डिसेल हुआ 2040 में तो 90 साल तक वो केस पैंडिंग माना जाएगा जब तक कि उसका फैनल डिसीजन नहीं हो जाता जो तो इस प्रकार से हम ये मान के चलते हैं ये जो हमारा नया हेडिंग हो आपको भी बता रहे हैं इसमें ये कहा गया है कि पैंडिंग आप दी अपील इस नोन एप दी कंटिनिशन अप दी शोट अपील का पैंडिंग होना ये माना जाता है कि अभी वाज समाप्त नहीं हुआ है अभी वाज प्रभावशी ले प्रचलन में है चालू है भी तो इसके संदर में ये दो तिन केश लौज है अलागराग उनको आप थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा सबसे पहला केशनों इसमें है गारिक पती विरया गारिक पती जी ए आ आई के ए पी ए टी आई गारिक पती विरया वी डवन ए आर ए वाई ए गारिक पती विरया विरुद एन सुबया चौधरी एन सुबया चौधरी इन 1957 सुप्रेम कोट 1957 सुप्रेम कोट इसमें ये बताया गया है इस केस में ट्राइल कोट के सामने जो सुट दावा रहा जिसका डेसल कोट इसका पुनाई चौनवाई ये अपील में हो गयता है तो अपीज को एक ये माना जाता है जिस अपील में जो डिग्री पारित होती है trial court की degree पारित हुई appeal हो गई तो appeal के बाद में execution किस degree का होगा constraint court की degree का होगा execution कि degree sort doctor of murder क्या होता है बिलेय का सिध्धान trial court पारित ही first appeal हुई first appeal में तो जो भी बोडी विशन किया, चेंज किया, सेट साइट किया, खारिच किया, फर्स्ट अपीलेट कोट की डिगरी पारित हो गई, तो जो ट्राइल कोट की डिगरी है, उसका विल ए, फर्स्ट अपीलेट कोट की डिगरी में हो जाता है, अब फर्स्ट अपीलेट कोट की प्रवाइब कोट की डिग्री भी खतम हो गई फर्स्ट अपीलेट कोट की डिग्री भी सबाप्त हो गई अब कॉन्सी डिग्री आ गई प्रवाइब कोट की तो माने वो जो दौनों डिग्री आ थी वो उसमें जाके विले तो एक के बाद एक डिग्री जो पारित होती जाती है तो पहली डिग्री का स्टिट्ट्ट समाप्त हो जाता है और नई डिग्री जो आती है उसमें सारी डिग्री एक साथ विले हो जाती है विले का सिध्धान्त पर इसका केशलो एक विले के सिध्धान्त पर लिख लीजिए का आप जो है जावद हुषैन विरुद गेंदा सेंग यह 1926 का प्रीवी कॉंचल का जज्मेंट है यह भी इस जज्मेंट में भी प्रीवी कॉंचल न यही कहा है कि जहां एक के बाद एक डिग्री की अपील होती है और अपीलेट कोट से जहां डिग्री पारत हो जाती है तो जो पूर्व की पहली डिग्री है उस डिग्री का अस्टित्य समाप्थ हो जाता है और नई डिग्री में वो डिग्री मर्ज हो जाती है समा जाती है इसलिए का गया स्कूर डॉक्ट्रिन ओफ मर्जर बिलैका सिद्धान्थ अब यह बिलैका सिद्धान्थ क्यों लागू होता है मालीजे ट्राइल कोट की एक डिग्री है फर्स्ट अपीलेट कोट की डिग्री आ गई अगर सभी डिग्रियों का अस्टित्व एक साथ बना रहे है तीन डिग्रियां हो जाएगे अब तीनो डिग्री अगर मालीज करते बिलैका भूँ आगू है तो किस डिग्री का परवर्तन किया जाएगा तो उस सबस्ट्चय को सबधान करने के लिए डाक्षिन ओफ बर्जर बिलैका प्षिद्धान लागू किया गया कि जहां एक डिग्री के विरुद्ध अपील हुई और अपीलिट कोर्ट द्वारा जहां डिग्री पारित की गई, वो चाहिए फर्स्ट अपील हो, सेकिंड अपील हो, अपीलिट कोर्ट द्वारा जहां डिग्री पारित कर दी जाती है, तो पहली वाली डिग्री उसे दूसी डिग्री में समर्ज हो जाती है, उसमें विल्य हो जाता है और उसका प्रसक्ष से कोई अस्टित नहीं रह जाता है, बरना समझ्या यह आए कि किस डिग्री का, तो एक ही साथ, एक ही विशह में, दो अलग-अलग डिग्रीयों का परवर्टव नहीं हो सकता, इस सिद्धान्त क के आधारपा डॉक्त लौग्ज हो किया गया प्रभी कमिशन के इस डिवेख्मैंट में, और बोने कहा कि जो ओरिग्रीयों के शद्धान्त है वो आखरी डिग्री में मर्ज होके, और जो उन्तिम डिग्री हैuff, watch, ऑैक्जीकुमिशन किसका होगा,छी जिग्रीयों क तो इसी में आवा एक दो केश लोग और भी हैं के अपील is the continuation of the suit में, उन केश लोज को आप लिए, बागी सिद्धान से सम्मे एक ही बताया गया है, क्यों केश लोग में आपको इसलिए लिखा रहा हूं, कि आपको कभी कभी केश लोज पर कुष्टन आ जाता है, प्री में प एक आपका है, रमन कुट्टी विरुद्ध अवरा, रमन कुट्टी, रमन कुट्टी, के यू डवल टी वाई, अवरा, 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 ये 1994 सुप्रेम कोट, ये जोग आपका केश लोग है, काले है, रमन कुट्टी, रमन कुट्टी, रमन कुट्टी विरुद्धавरा, ये है 1994 सुप्रेम कोट, यह जो आपका केशलो है यह बताया है यह है पावर्स और डूटी ऑप दी अपिलेट कोर्ट के संदर्में पावर्स और डूटी ऑप दी अपिलेट कोर्ट के संदर्में यह केशलो जो बताया है यह वही उसी साथ में अपिलेट कंटिविशन अब दी शूट आपका सिपीशे आपिल इट कोट की डीगरी के वरुद जहां होती है, तो अपीलिट कोट क्या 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 कर सकता है? अपिलिट कोट उस दिग्री में निरस्ट कर सकता है उसको इसको केंसिर करेगा माली ये पूरी डिग्री निरस्ट किये जाने लाइक नहीं है उसका कुछ सुधार किया आप सकता है मौडिफिकेक्शन तुष मोडिफाय किया जा सकता है आपीलेट कोड रवार और तीसरा ट्राइल कोड के divisions करके हारिज करके उसольно थाप चरद करूक है तो यह तीनो काम आपेले कोड़ के पावर्स है। और यह ट्राइल कोड़ के जंजमेंट का ही नहीं है। फर्स अपील के वरुतियास जात ही है। वहां भी एक्सृति वही आगिया। क्योंकि अपील की प्रवासा होई है, judicial examination of the judgment of the inferior court by the superior court. तो first appellate court is inferior than the second appellate court. तो इसके अपील, वहाँ second appeal नजा कर चलेगा. तो वहाँ पर भी 117, 117 अपील नयायलय की सक्तियों के बारे बारे बताता है, कि अपील नयायलय की सभी सक्तियों प्राप्त होती हैं, जो विचारन नयायलय की प्राप्त होती है. अपील देखिए, धारा एकसो साथ देखिएगा, धारा एकसो साथ का सबसे लास्ट क्लॉज होगा उसमें, उसमें तीन चार क्लॉज दिएगा है, सब्सक्राइब लास्ट माला है सब्सक्राइब क्लॉज होगा देखिए सब्सक्राइब देखो पुर्वक्ति अधीद रहते हुए अपील नायरा को भी सब्सक्राइब करेगा जो आरम्भिक अधिकारता की नायरा की संसित भाद किया जाता है माने ट्राइल कोट को जो पावर्स हैं वो पावर्स अपीलेट को भी होती है अब देखिए ये प्राभ्धान क्यों दिया गया ये उसी रिफेरेंस में आपका अपिल इस अधी शूट जैसे माली जे किसी व्यक्ति ने परफिट्र इंजंक्शन के लिए कोई दावा पेश किया परफिट्र इंजंक्शन समझते है इस्थाई व्यादेश के लिए कोई दावा पेश किया और इस्थाई व्यादेश के साथ में दावे में ओर्डर 39 रूर 12 के अंतरगध टैंपले के साथ ने तो टेंपरेजी इंजिंशन का क्या है इस्पेशिक रिफेक्ट की बेरा जब तक है आप लोग पढ़ चुके होंगे पढ़ चुके हैं का रही अरे भाई हाना कुस तो बोलो बढ़ा है तो इस्पेशिक रिफेक्ट की आई सेक्शन थर्टी सिक्स प्रवेंटिव रिफ के नाम से वोग टॉपिक है और उसमें बताये गया है कि प्रवेंटिव रिफ इस ग्रांटेड वाई वी अफिजिंशन निवारक अनुतोर जो है व्यादेश के माध्यम से प्रदान किया एता है और धारा स्चांटिस जी कहती है कि व्यादेश दो प्रक प्रवावसिल रहेगा दावे का निराकन जैसे हुआ माली ये प्रवावा पेश हुआ है इस्थाई व्यादेश के लिए दावा पेश हुआ है तो टैंप्रेश इंजिंशन के वी ग्रांटेड दूरिं दी प्रॉसेटिंग अप्धी ट्राइल वाई आजिस के माध्यम से ल जाता है इसको डेटेल पर पढ़ चुके होंगे वो रिफर करना यहीं जरूरी है कि आपको इसके थोड़ा सा मेमोरी रिफर्स हो जाए प्रप्यूचल इंजिंशन इस ग्रांटेज बाइव ऑफ डिग्री ऑन दा मेरेड ऑदी केस प्रकड़ के गुर्दोस के आखर पर जो आखर तो टेयंपिरी इंजुंक्षन के लिए अप्लिकिसट ट्राइल को हती है और ट्रायल को उस टेंपिर्री इंजिंचंटर की एप्लिकिसट को ट्राइव ग्रांट करता है बंझूर करता है को प्रकड़ के नराकान तक इसाय स्थिती बनाई रखी जाए मान लिए बादी का दावा किश्वी कारण से खाने जो जाता है तो बादी का जहां दावा खाने जो गया टेंपरिय इंजन्टर खाता है लेकिन बादी उस डिगरी के बिरुद अपील करता है और अपील ने आया लेकर समक्षिवों यह कहता है मेरे को ट्राइल के दौराण टेंपरिय इंजन्टर मिला था और शुकर मेरे दावा खाने जोगा इसलिए वो इंजन्टर समाप्त हो गया प्रतिबादी जो है पुना अस्तक्षेप कर सकता है या इस प्रोपर्टी को फिर से बेश सकता है मुझे टेंपरिय इंजन्टर अपील के राकर्ण तक भी दिया जाए तो और शर्टी नाइन का रूल वन जब आप पढ़ेंगे तो उसमें वर्ड सूट दिया गया है वह अपील सब्द का योग नहीं किया गया है अर्डर सर्टीनाइन में सून्ट वर्ड यूज किया गया है वाद वह वर्ड अपील नहीं है फर्ड तो अब वहां ही श्थिती आजाती है कि जो अपील नायाधिह से टेंपरी इंजन्टिर्ण पार्टी मांग रहीap मान लिजी जे कि temporary injunction अपील नयायले में ग्रांट ने किया तो उसी तो अपील वेकार हो जाएगी तो अपील नयायले कैसे पराद injunction ग्रांट करेगा क्योंकि order 39 में तो सूट के लिए लागू है तो धारा एक्सर साथ कहती है कि विचारन नयायले को जो अधिकार प्राद हैं वो सारे के सारे अधिकार अपील नयायले को भी है वारे विचारन नयायले जब ट्राइल कोड के रूप में किसी दावे में temporary injunction ग्रांट कर सकता है तो अपील नयायले भी अपील के दोरान अपील के लंबित रहते हुए temporary instant grant करने का अधिकार रहता है तो यह सारी चीजें क्या बताती है हमको इन सब के पीशे है शिद्धान्त क्या है प्रिंस्पल क्या है appeal is the continuation of the suit पाहि ओने जरे उसमा आ जाले उसमा जाओ appeal is the continuation of the suit तो यह आपका दूसरा केश्छला हो गया इस संदर में एक और केश्छछा आपनेगी जिजिगेस में दया बती विरुद इंद्रजीत दया बती विरुद इंद्रजीत 1946 सुप्रेम कोट इसमें जस्टिस हिएत उल्ला उस्टाम सुप्रम कोड की जड़ से बाद में शीफ ज़ीवी हुए वो तो जस्टिस हिएत उल्ला ने इस केस में यह कहा है कि आपील आखिल है क्या तो इसमें भी यही कहा गया कि ट्राइल कोट द्वारा या निम्र अदिरस्ट नियाले द्वारा पारिस जज्जमेंट में या ओर्डर में कर किसी प्रकार की कोई गल्ती की गई है तो उसमें सुधार करने के लिए पीरित पक्षकार वर्ष नियाले में प्रविश करता है तो उसको वर्ष नियाले में जाने का यह अधिकार कहां से मिलता है अपील के बाद जम से तो उस अपील के बाद जम से उसको वर्ष नियाले में जाने का अधिकार मिलता है और वहां वो वर्ष नियाले से निविदर करता है कि इस डजमेट भी ये गल्ती है और इनको सुधार किया जाए थीन सबके पीछे ये की है, के सलोग जितने भी जे है सबके पीछे है, सिधान जे की है कि appeal is the continuation of the shoot and appealate court has the same power as of the trial court एक और के सलोग है इसमें आपका collector of custom collector of custom विरुद इस इंडिया कॉमर्शियल कंपनी लिम्टेड ये 1937 सुप्रेम कोर्ट का जज्जमेंट है इस जज्जमेंट में भी सुप्रेम कोर्ट ने यही का है करेक्ट रख सकता है अगर कोई गलती नहीं है तो अपील को खारीज भी कर सकता है तो यह आपका हो गया appeal is the continuation of the shoot के संदर्ब में इसके बाद में हमां next आपका heading note कर लिएगा आप जो है अपील का अधिकार राइट टू अपील ना वाट इस राइट टू अपील यहां पर हम पहले यह देखें यह राइट टू फाइल दी शूट and the right to file the appeal यह दोनों चीज़ है बाजी नहीं है पैदे दावा पेश किया है पाइल कोर्ट यह सबक्ष वहां से degree हुई डिगरी के बाद जो भी पार्टी उससे पर्ति बैथित है वो पक्षकार अगरे बधश्च टी लहरा में जाकर राइट पीछ करता है जो है तो क्या दौनों अधिकार एक समान है, राइट तू फाइल की सूट और राइट तू फाइल अपील, नहीं, दौनों में डिफरेंस है, तो राइट तू फाइल की सूट इस इस इनिरेंट राइट अभी पार्प्ति, एक अंतर नेट, राइट तू फाइल जूट जो है, तइस इनिरेंट राइट ऑफ्ट अपील, किसी भी व्यक्ति का, किसी भी पक्षकार का, एक अंतर नेट अधिकार है, सेक्शन नाइन आप पढ़ चुके हैं, जूरिक्षन पर अपना लेक्टर हुआ है, शिबिल ने आया रहा कि शिबिल न जो कहती है, every court has right jurisdiction to hear the suit of civil nature if it is not expressly or impliedly wired by any law. तो ये क्या सो करता है, ये language क्या सो करती है, माने अगर civil nature का कोई अधिकार किसी व्यत्ती का हनन हो रहा है, तो वो civil nature के समक्ष जाकर अपने उस अधिकार की रक्षा के लिए दावा पेश कर सकता है. तो civil nature में दावा पेश करने के अधिकार के लिए उसको किसी authority की आवशकता नहीं है. कि वल यही condition है, it must not be barred by any law firm. किसी भी बीजी द्वारा वो दावा वर्जित नहीं होना चाहिए. दावा वर्जित कहा का हो सकता है, इस बारे में भी मैंने आपको पिछरी लेक्षर दुमताया है, section 12 उजह हमने discuss की है, war to the further suit के बारे में. तो expressly और impliedly, अविव्यक्षित रूप से या विवक्षित रूप से, वार्ज अगर नहीं है, बर्जित अगर नहीं है, तो प्रत्य व्यक्थि को अधिकार है, कि वो दावा पेश करे, अगर उसके अधिकार का हणन हो रहा है, तो उसको कोई निलोग सकता है. कभी-कभी क्या इस्टिती हो जाती है, कि इस्टिती ये आ जाती है, कि कोई व्यक्थि कि वज सौकिया तरीके से किश्वी को परिशान करने के लिए, दावा लेकार आ जाता है, नियायरे के साथ नहीं है, लेकिन नियायल है उस दावे को भी लेने से इंकार नहीं कर सकता, क्यों? लेकिन दावे का विचारन तो करना पड़ेगा, दावा तो सुनना पड़ेगा, तो इसा कोई अधिकार अपील पेश करने के बारे में इंहरेंट राइट नहीं है, अधिकार नहीं दिया गया है, तब तक अपील जो है, वो इनहेंट राइट रूप में नहीं हो सकता, लेकिन अपील का अधिकार प्राप्त कब हो जाता है? जैसे मालीजी अधिया गया विजी दवारा को आपील का अधिकार दिया गया, जैसे सक्टन 96 में फर्सट अपील का अधिकार दिया है, शेच्टन 100 में सेकंड अपील के इसा कमदा आ गया है, और तो यह प्रावधान क्या है, यह प्रावधान बिजीद वारा प्रदत अधिकार है, कोई भी व्यक्ति, अगर ओरिजिनल जूरिक्षन के ड्यायर की किसी डिग्री से व्यतित है, तो फर्स्ट अपील पेस्ट कर सकता है, सेक्टर नाइंटी से के अंतर करते हैं, फर्स्ट अपीलेट कोड की डिगरी से भी अगर कोई पक्षकार संतुस्ट नहीं है, तो सेक्टर हंडेट के अंतरगत हाई कोड में सेक्टर अपील प्रस्टूत कर सकता है, और हाई कोड की बाद भी जो है, सुप्रिम कोड तक भी अपील का प्रावधान, लगे उसके लिए प्रावधान है, तो वहाँ subject to the limitation of the law, यह ध्यान दखेगा हमेशा, अधिकार जो दिया है, तो अधिकार किन सीमाओं के अंतरगत है, अब जैसे second appeal, धारासौ के अंतरगत, it will be hard only on the point of law, कि विल विदी के प्रस्ट पर यह सुड़ी जाएगी, तक सिके प्रस्ट पर अभी second appeal क चेप्टर पढ़ेंगे, वहाँ पने डिस्कॉस को करेंगे, अभी हम केवल यह देख रहे हैं कि appeal का अधिकार जो है, विजी द्वारा प्रजत अधिकार है, यह inherent right अंतर नहींत अधिकार नहीं है, तो this is the basis or the fundamental difference between the right to file the suit and right to file the appeal, तो इस चीज को आपको ध्यान में लखना है और यह आपका दिया गया है, आपका case law है इस पर गंगावाई विरुद्ध विजय कुमार, गंगावाई विरुद्ध विजय कुमार, इस case में Supreme Court नहीं रिसाइट किया है, जिसा मैंने आपको भी बताया, कि वादी का दावा कितना भी आधार हुन हो, कितना भी मूर्खिता पूर्ण हो, देखिए सुनने से ताथपर क्या है, सुनवाई से ताथपर क्या है, इन रेंड राइट से मतलब क्या है, उस पर थोड़ी सी भ्याद देना है आपको, मान लिजे कोई व्यक्ति, कोई ऐसे अधिकार की मांग करती हुए जाता है जो कि वह दाने के लूप से उसको प्रदान किया ही नहीं जा सकता और ऐसे अधिकार की मांग करते हुए वो न्यायले के समख से दावा पेड़, मनि उसको भी कह सकते हैं कि मुर्खता पूर दावा है, मुर्खता पूर दावा, तो न्या भी करना पड़ेगा, बुरोधी पक्षकार को बुलाना भी पड़ेगा, और उसके बाद में उसका सुर्वाई के उपरांति जिने न दिया जाएगा, कि ऐसा कोई प्राभधान नहीं है, कि आपको इसे जिखार को प्रदान किया जा सकें, तब दावा खारी जुगा, इसे राइट टू, इनरेंट राइट टू सु, और अपील के बारे में, इस पेशिक प्राभधान दिये गए हैं, कि जहां यहां किन-किन प्राभधानों के अंतरगत आप आप पेश कर सकते हैं, तो आपका यह जो गंगावाई बाला केस्ट भास भास भी यही का गया है, कि ज ऐसे टू, और प्राभधानों केंभ यहीिए, जायर लुचयन, ज जाया रुसायन विरुद्ध खुर्शीद जान यह 1906 इलावाद कहा है इसमें यह बताएगा इस केसलों में भी वही कहा गया है अब अपील सवाल यह है कि अपील पेश कप की जाती है अपील पेश करने के लिए विजी का प्रादिकार आवस्टक है तभी आप अपील पेश कर सके है अपील सवाल यह है कि अपील पेश कप की जाती है अपील पेश कियाती है अपील पेश की जाती है तो जैसे ही बादी ने दावा पेश किया, वाजपत पेश किया, अपील का अधिकार उसको उसी समय से प्राप्त हो जाता है, अपील का अधिकार उसको उसी समय से प्राप्त हो जाएगा, प्रतिबादी ने दावा पेश किया, प्रतिबादी को भी अपील का अधिकार उसी समय उसे प्राप्त हो जाएगा, हाला कि इस अधिकार का उप्योग कब होगा, उप्योग उस समय होगा जिस व्यक्ति के खिलाप निरने होगा, जिस के खिलाप निरने होगा, या तो बादी खिलाप होगा, प्रतिवादी के खिलाप प्राप्त होगा, तो बादी अपने उस अधि या प्रजिबाजी अपना लिखित कर्थन पेश कर देता है। और इसलिए अपील के संदर में जो प्रावधान है। अपील के संदर में जो प्रावधान है। वो प्रावधान जो अपील के लिए प्रभावशील होंगे। जो वाद पत्र को प्रस्तुत करने के समय प्रभावशील है। मान लीजिए वादपत्र प्रस्तुत करने के समय अपील के कुछ प्राभधान है, वाद में उन प्राभधानों में कुछ परवर्तन कर दिया जाता है, मिलने पारित होते समय दूसर नए प्राभधान आ जाते है, तो अपील के संदर में उस केश में जो वादपत्र पेश किया गया जिस समय जो प्राभधान ते वो प्राभधान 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 प्राभध दावे की निरंदरता है, तो दावा जिस समय पेश हुआ है, उसी समय अपील का अधिकार उदभूत हो जाता है, इसलिए अपील के संदर में जो प्राध्धान, जो लौह है, जो प्रसीजर है, वही एडप्ट किया जाएगा, जो वाद प्रस्थुत करने के समय प्रभावशी अपील था, निरने के समय अगर चेंज हो गया है, और इस अधिकार को, इटिज अवेस्टेड राइट, विजी द्वारा दे दिया है आपको अधिकार, अपील करने का, अब उस अधिकार को बापिस नहीं लिया जिसकता, समाप्त नहीं किया जाएगा, समाप्त किया सप्टेस्ट आप लोगों नहीं है। पढ़ी होना है उस्टेझ आप लोगों नहीं है। परसने थित के बारें पड़ा है। वेस्टेड इंटेस्ट क्या है? Once an interest is vested in a person, it cannot be divested. मालेजे किसी व्यक्ति को कोई हित उसको दे दिया गया, और वो हित उसमें नहित हो गया, और उसका उपयोग करने के पूर्व उसके अगर ब्रक्ति हो जाए, सक्षा 19, 19, 19, 19 पे पढ़ा होगा तीप अपने, तो मृत्ति हो जाए के बाद में भी वो हित टांस्फर हो जाएगा उसके अलर्स को, उसके उत्रादिकारियों को, हित समाप्त नहीं होगा, लेकिन contingent interest में इस्टी अलग होती है, पढ़ चुके आप एक्जाम्बल यहां इसली दे रहा हूं आपको मैं, कि अपील का राइट भी इस वेस्टेड राइट, तो वंसे राइश्टेड इस वेस्टेड इस पर फाइल अपील, इस पर आपका, यह जो मैंने उपर आपको एक गारेक पती भी रही यह वाला केश लिखाए था, इसी में यह वाला जो बता है, मैंने को बिली के प्रावजान केश समय रागू होते हैं, उस संदर में यह दिया है, एक आपका केश लौह है, मौना पर्मार विरुद्ध इलावाद उच्छ नहल है, मौना पर्मार, मौना पर्मार विरुद्ध इलावाद उच्छ नहल है, हाई कोट अपि इलावाद, यह 2011 का सुप्रेम कोट का है, और इसी से समान एक दूत्रा है, सीता राम विरोधुत्तर प्रदेश राज्य, 1979 सुप्रेम कोट, यह जो दौलोग केश लौँ है, इसमों बहुत ही एक उप्यूक्त बात बताई गई है, अपील का कम सेगब एक अधिकार ब्यक्ति को होना बहुत आवश्यक है, at least one right to appeal must be there, अगर अपील का अधिकार किसी व्यक्ति को नहीं दिया गया है तो ट्राइल कोट ने जो जिजने आदेश पारित कर दिया है या इस पारित कर दिया तो फाइनल हो जाएगा बले ही कितना भी गलत आदेश हो तो इस केश में सुप्रिम कोट ने ये कहा है कि अफील का अधिकार आजबी को आखिर क्यों दिया जाता है क्यों प्रत्यक व्यक्ति से गल्ती होने की संभावना रहती है सुप्रिम कोट में से ये कहा है कि प्रत्यक व्यक्ति से गल्ती होने की संभावना रहती है और नियाय धीस भी एक व्यक्ति ही होता है। नियाय धीस भी एक व्यक्ति ही हो र Laughter आप आपील अगर नहीं है तो ट्राइल कोटी को पिर सुधारेगा कौन कैसे सुधारी जाहिए। तो इसलिई अपील कर एक दिकार अगर नहीं है। तो जहां एक भी अपील नहीं है तो वो ऐसा लगेगा कि बैधानिक ठाक्रिया में एक बहुत बड़ी कमी है, कि किसी व्यक्ति को आपने ऐसे अधिकार से वंजित कर दिया, चो ओ नियक्ते के नियायले की गलती को सुधारने के लिए तो इसले ट्राइल कोड की गल्टी को सुधारने के लिए कम सेका अपील का एक अधिकार होना बहुत जरूरी है. तो यह होगे आपका राइट तू अपील के बारे में, इसी बाद में आता है आपका काइंट सॉफ अपील, अपील के प्रकार. अब काइंट सॉफ अपील में कितनी का प्रकार की अपील होती है, यह हमको देख रहा है, तो सबसे पहला है आपका अपील अगेंस्टी ओरिजिनल डिग्री, मूल डिग्री के विरुद्द अपील, अपील का सबसे पहला प्रकार है, मूल डिग्री के विरुद्द अपील, आपील अगैंस धी ओर्जिनल डिक्डी और इसी को जो परचलित नाम दिया गया है that is known as the first appeal also परसाम अपील भी हम इसको कहते हैं तो परसाम अपील क्या है यह अपील अगैंस धी ओर्जिनल डिक्डी क्या है यह अपील का एक प्रकार है और इस तंदर में जो प्राभधान आपके दिये गए है धारा 96 से लेकर और 991 धारा 96 से लेकर और 991 के बीच में फर्स्ट अपील के बारे में प्राभधान दिये गए है अब फर्स्ट अपील क्या है और इन डिग्री कौन सी होगी, और इन डिग्री वाइदी ट्राइ, मेरे पास में कल आपका किसी स्टुडेंट का एक कॉस्चन पूछा पहुचा था, यह मैंने मनमहान नी ने बताया था मेरे को, कि जिसमें आपने धाराच शेयर्वेक उपर किसी स्टूडेंट में बेजा था वो कॉश्चन कि यदि धन सम्मंदी किसी बाद में चिला नायदीज द्यादा कोई डिग्री पारित की गई है तो उसकी अपील कहा होगी अब कि नाम नहीं रिखाता था स्टूडेंट का उस पर स्टूडेंट में भी बेजा होगा उस्वाम समझ रहा होगा और यह मौजूद है तो लिए एक जर्नल कॉस्टन था तो मैंने कहा तो कल क्लास में इसको बता दूगा वैसे हाला कि इस कॉस्टन का जवाब में आपको दे चुका हूं किसी अन्य रिखरेंश में धारा 96 की अब आप भासा देखेंगे अभी थोड़ा सा बन डाइवर्ट हो रहा है लेकिन सब्जेक्ट जो आजाता है मेरी पर यह आजाता है तो थोड़ा सा सब्जेक्ट जो है उसको जब क्लैरिफाई नी हो जाए तब तो डाइवर्टन मेरा अलग चल जाता है फिर बात नहीं दिया ना लेकिन धारा सो देखो आप धारा सो में सेकेंड अपील अपील लगा उच्छ नियारय का नाम दिया गया है ठीक है अब यह दौना चीज़े देखेंगे आप जिसका प्रस्न है उसको उफ्तर समझ लेगी प्रयास करिएगा कि धारा 96 में क्यों नहीं दिया क्योंकि आर्थिक शेत्राधिकार के बारहे में जहन तक प्रस्न आता है क्योंकि दण्सम्बंद वाज का ही प्रस्न था आर्थिक शेत्राधिकार सेविल जज जिज्विन लूर डिविज्टीर का 25 राख सिविल ज जीन अदिविज्ग का एक करोड तक और overdism कि अगर किसी दावे का मुल जांकन 1 करोर से उपर है तो उसका ओरिजिनल ट्रायल ही डिस्ट्रिक जज चलेगी वह शिमलजेज क्या दावा चलेगा ही नहीं अब डिस्टिक जज दौरह मांद score ऑर डिस्टिक जठ उस case में जब डिर्री पारित करेंगे तो डिग्री कौनशी के लाएगी? एक मिली से ओर इसलाई डिग्री है, डिग्री अधी ट्राइल कोर्ट, और अपील के संजर में हमने क्या कहा है, वट इस अपील? जुडिशल एक्जामिनेश अरुदी जज्जमेंट अब दी कोर्ट बाइजी स्टुपिरियर कोर्ट, तब डिष्टिक ज़स्टे स्टुपिरियर कोर्ट कौन सा होगा? तो यह अपील कहां जाएगी? तो इसलिए धाराच्ष्याद में किसी नियायले का नाम नहीं दिया है, क फर्स्ट अपील किस नियायले में होगी? फर्स्ट अपील का नियायले इस बात पर दिखर करेगा, कि औरिजिनल डिग्री किस नियायले ने पारिद की है, उससे वर्ष्ट नियायले जो भी होगा, उस नियायले में वो डिग्री जाएगी, सीदा सीदा एक जिबाब, निया जो नियार है उसको अपील को सुनने का प्रादिकार रखता हो, तो अपील को सुनने का प्रादिकार किसको है? हमने जो सबसे पहला पढ़ा प्रीवी कॉंसिल का 1932 वाला उसमें यही दिया है जुडिशल एक जबने सर्भाजी शुपियर कोट, तो सुपियर कोट ट्राइल है उसमें वो डिग्री पारित होगी, तो जिसका भी प्रस्न होगा, उसने समझ लिया होगा और इसके अलावा भी कोई कंशुजन हो, आप लोगों कोई कंशुजन होगा है बे रोक पाने पूछिएगा, आप क्वेश्चन लिखके बेज दीजा करेगा, आपको जवाब सब कोई यहां मिल जाया करेगा, कोई दिक्कत बादी बाद नहीं है, तो यह हो गई आपके फर्ष्ट डिपीर, अब आते हैं हम आपके वोई अपने पट्री पर फिर अभी डाइवर्ट हो गए से, तो काइंड शाव डिग्री, अपील के बारे में हम चर्चा करने से, तो अप अपील का पहला प्रकार हुआ, अभी हम अपील के प्रकार लिख रहे हैं, उसके बाद में एक के बाद एक उनको डिस्कस करेंगे, जो है, तो पहला हो गया आपका अपील अगैंस टोरी डिग्री, मूल डिग्री के विरद्ध अपील हिंदी में, और इसको हम पचलीत भासा प्रस्व अपील या प्रसाव अपील भी कहते हैं, ठीक है, अब इसको नाम में कोई कर्फूजन नहीं रहा जाएं और इसके प्राद्धान भारा 96, 99, 91 के बीच में दिये गया है, दूसरा प्रकार अपील का है, इसको हम कहते हैं, अपील अगैंस्ट अपीलेट डिग्री, अपीली ये डिग्री के विरुद्ध अपील, अपीली डिग्री के विरुद्ध अपील, जिसे के हम सेकेंड अपील कहते हैं, इसकी संदर में प्राद्धान आपको दिए सेक्टर हंडेट, जिसे हंडेट से, धारा सौ से और एक स्टीन के वीश में, और तीसरे प्रकार की अपील होती है, अपील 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 अपील, आदेशों के विरुद्ध अपील, देखिए आदेश और डिग्री, परिवासाओं के वाले में हमने साइच चर्चा हैं कियें, अपील के विरुद्ध अपील अपील होती है, अधिकार है, वह यह अपील का अधिकार जैसा अभी हम चर्चा कर रहे थे, आदेशों के विरुद्ध अपील का अधिकार सभी आदेशों के लिए नहीं दिया गया, वह कुछ विशिष्ट आदेशों के लिए दिया गया है, और इसके प्राध्धान आपको धारा 104, 105 और 106 में मिलेंगे जुगा, इसके साथ ही, स्टार्टिंग जब हमने ACP किया था, उसके मिलें आपको बताया था, कि there is a relation between the sections and the orders, धाराओं में और आदेशों में कुछ संबन्ध आपस में है, क्या संबन्ध है, धारायन यायले को छित्रा दिकार प्रदान करती है, और उस छित्रा दिकार का उपयोग करने के लिए प्रक्रिया जो है आदेशों के अंतरगर बताई गया, तो धाराच 96 के अंतरगर जो प्रसम अपील पेश होती है, धाराच 96 ए तक जो प्रावधान दिये गए है उस बारे में, इसके लिए प्रक्रिया आपको ओरर 41 नोट कर लीजिएगा वहीं उसी के साथ, फर्स्ट अपील के साथ ले, फर्स्ट अपील के प्रक्रिया कहा दी ग और अपील अगेंस्ट ओडर जो धारा 104 से 106 बताया है, उसमें ओडर 43 है, तो आजेशों में क्या है, अपील के लिए तो हर डिग्री के विरुद अपील परमिशिमल है, लेकिर हर आजेश के विरुद अपील परमिशिमल नहीं है, अपील केवल आजेशों के विरुद, उन आदेश 43 के जम एक वे एक सीरीज दी गई है, एक लिस्ट दी गई है, के बल वही आदेश के विरुद अपील होगी, बाकी के विरुद अपील नहीं होगी, तो यह आपका काइंट्स ओफ अपील में, आदेशों के विरुद, फर्ष्ट अपील पहज़त होगे, डिगनी के व का, तो अगला अपना भी लेक्टर अभी सुनू जो होगा, वो होगा, आप फर्ष्ट अपील से अपने स्टार्ट करेंगे, तो सेक्टर 96 से लेकार, और 99 ए तक, और उसके साथ ही, ओडर 41, ओडर 41 बहुत लंबा चोड़ा आदेश है, इसको जड़ा थोड़ा सा-सा सिंसिर लिएगा, आप पढ़ लेंगे, तो आपको हमेशा काम आएगा, वाले ही है, सिविल जैस्ट बनने के समय तो काम नहीं आएगा, लेकिन जब आप प्रमोशन पाके, जब अपीलेटिल कोड के रूप में पहुँचेंगे, वहां आपको ओडर 41 की बहुत ज़रुवत पढ़ेगी, तो ओडर 41 में कौन-कौन से खास-खास महच के इतला दया, अभी नहीं नहीं बताऊंगो आपको मैं, नहीं तो आप पढ़ेगे नहीं, एक बार order 41 को कम से कम सबको पूरे को पढ़े लीजिएगा, कि अभी अपना अगले lecture से कभी साथ दिन का time है, तो साथ दिन में आप धारा हैं, और order 41 इनको पढ़िएगा, इन पर हम अगले lecture में तरचा पूरे करें तन साथ दिन क法ई है, तो साहिखते हैं, एक ख म सोनका और आपको प्तलिया थ